नमस्कार दोस्तों, देखिए मित्रों, आज आरपीएससी के द्वारा ACF का एग्जाम जो है ये हुआ था। आज ACF का एग्जाम करवाया गया था और इसमें जो विद्यार्थी रीट की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और आपकी परीक्षा से जुड़े हुए Gk के क्वेश्चन हो तो वो आपको निश्चित रूप से इस पेपर में देखने चाहिए। और स्पेशली जो राजस्थान Gk वाले क्वेश्चन है, राजस्थान की हिस्ट्री, आर्ट कल्चर और राजस्थान की ज्योग्राफी, तो आपको पेपर देख करके मजा आ जाएगा कि वास्तव में क्या शानदार पेपर बनाया है। और जिन्होंने तैयारी कर रहे हैं पिछले बहुत समय से, काफी समय से जो अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं यहाँ पर साथ में, तो निश्चित रूप से आपको बहुत इसमें लाभ हुआ होगा, क्योंकि क्वेश्चन ऐसे हैं जैसे एज इट इज आपके नोट्स से यहाँ दे दिए गए हों। तो इस वीडियो लेक्चर में मैं हिस्ट्री और आर्ट कल्चर जो राजस्थान का है उन क्वेश्चनों के बारे में बात करेंगे। तो पहला क्वेश्चन इसमें एक है राजस्थान हिस्ट्री आर्ट कल्चर का। आज इस वीडियो में राजस्थान हिस्ट्री आर्ट कल्चर की बात करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में राजस्थान की ज्योग्राफी से जुड़े हुए क्वेश्चन है उनके बारे में बात करेंगे। तो पुरातात्विक स्थल बागोर जो है, जो कि भीलवाड़ा में है, ये कौन सी नदी पर स्थित है? तो आप इसको देखिएगा, पुरातात्विक स्थल बागोर कौन सी नदी पर अवस्थित है? तो ये आपको बहुत अच्छे से मैंने बता रखा है, कोठारी नदी पर। जब राजस्थान हिस्ट्री आर्ट कल्चर पढ़ाया था उस टाइम भी पढ़ाया, सभ्यताएं जो पढ़ाई सभ्यता स्थल वहां भी बताया, और जब राजस्थान ज्योग्राफी पढ़ाई वहां भी आपको ये चीज समझाई थी। जब ये बनास नदी का रूट वगैरह पढ़ रहे थे तो वहां भी मैंने आपको बीच में बताया था कि देखिए यहाँ पर ये बागोर स्थान आता है, यहाँ पर ये नदी है कोठारी नदी, तो सब कुछ मैं बता चुका हूं आपको। तो कोठारी नदी इसका सही उत्तर होगा। कछावा राजवंश के अधोलिखित शासकों को काल क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। ये क्वेश्चन भी बोल रखा है, इसके बारे में भी बता रखा है। तो इसमें देखिएगा, सबसे पहले भगवान दास है। भगवान दास का बेटा था मान सिंह। मान सिंह के आगे शासक बनता है भाव सिंह, और भाव सिंह के बाद में नंबर आएगा जय सिंह फर्स्ट, यानी जय सिंह फर्स्ट माने मिर्जा राजा जय सिंह। तो इस प्रकार से आप जानते हैं कि मान सिंह जो है इसकी मृत्यु हुई थी 1614 में। तो मान सिंह की मृत्यु के बाद में भाव सिंह बनेगा और जय सिंह फर्स्ट जो है ये बनता है 1621 से 1667 यानी 67। तो जय सिंह से पहले और मान सिंह के बाद कौन सा था? भाव सिंह था। तो इसका सही उत्तर 1 2 3 4, तो ये होगा फोर्थ जो है 1 2 3 4, ये इसका सही उत्तर होगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट है अली बख्शी ख्याल जो है, ये बख्शी जो लिखा है तो इसको इस तरह से नॉर्मली लिखते इस प्रकार से हैं, आधा ख और सी, अली बख्श या अली बख्शी ख्याल। तो ये हिंदी ट्रांसलेट हुआ है तो इसको बख्शी कर दिया होगा। अली बख्शी ख्याल निम्न में से कौन से क्षेत्र में प्रसिद्ध लोक नाट्य शैली है? तो बहुत अच्छे से पढ़ा रखा है। देखिए जो राजस्थान Gk का कोर्स था, राजस्थान Gk कंप्लीट कोर्स नाम से, उसमें काफी ACF के विद्यार्थी भी थे जिन्होंने वो कोर्स लिया हुआ था।
तो आप वो सारा कोर्स आप वापस अपने नोट्स और उसके साथ जो वीडियो लेक्चर में चीजें समझाई हैं वो देख लेना और ये पूरा पेपर मिला लेना। आपका 99% पेपर जो है वो डिटो एज इट इज 99%, 60-70% ही नहीं, 99% पेपर आपका वही है जो आपको सब पढ़ाया हुआ है। तो ये एक बहुत अच्छी बात है। अलवर होगा इसका सही उत्तर। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में कोटा महाराव की सहायता के लिए किस राज्य ने सैनिक सहायता भेजी थी? तो आप जानते हैं कि अठारह सौ सत्तावन में जो कोटा महाराव ये, अ, 15 अक्टूबर को जो कोटा के अंदर क्या होती है, क्रांति होती है, और वो जयदयाल भटनागर, मेहराब खान, जब उनके नेतृत्व में आंदोलन हुआ तो 6 महीने तक कोटा जो है वो क्रांतिकारियों के अधिकार में रहा था। तो फिर उनकी सहायता करने के लिए, कोटा महाराव की सहायता के लिए कौन आया था? तो ये था करौली। करौली के जो शासक हैं वो इनकी सहायता करने के लिए आए थे। किसकी? कोटा महाराव की। अंग्रेजों की जो सहायता की थी वो करौली रियासत ने की थी। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जयपुर प्रजामंडल के अध्यक्ष कौन थे? देखिए जयपुर प्रजामंडल जो है ये, ये बात कर रहा है भारत छोड़ो आंदोलन। भारत छोड़ो आंदोलन कब का है? 1942 का। अब आप याद कीजिए, आपको जब मैंने पढ़ाया था जेंटलमैन एग्रीमेंट, जेंटलमैन एग्रीमेंट जो था वो जयपुर प्रजामंडल के जो उस वक्त अध्यक्ष थे हीरालाल शास्त्री और जयपुर रियासत के प्रधानमंत्री थे मिर्जा इस्माइल, इनके बीच में हुआ था जेंटलमैन एग्रीमेंट, जिसके अनुसार यह था कि जो दूसरा विश्व युद्ध है उसमें अंग्रेजों की सहायता जयपुर के राजा नहीं करेंगे, तो बदले में ये क्या करेंगे फिर प्रजामंडल, ये भारत छोड़ो आंदोलन का समर्थन नहीं करेगा। और चूँकि इस एग्रीमेंट से कई नेता हैं दूसरे, वो हैप्पी नहीं थे, खुश नहीं थे, तब इन्होंने बाबा हरिश्चंद्र उन्होंने मिलकर आजाद मोर्चे का गठन किया था। और बाद में आजाद मोर्चा जो है, आजाद मोर्चा जो है बाद में वो इसी में मिल गया था जयपुर प्रजामंडल में। तो ये सब चीजें मैं आपको पढ़ा चुका हूं। तो उस टाइम कौन होगा? हीरालाल शास्त्री इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही उत्तर होगा। तो जयपुर प्रजामंडल की उस भारत छोड़ो आंदोलन की बात है 1942 की, तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? हीरालाल शास्त्री। तो ये पॉइंट आप ध्यान में रखिएगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही युग्मों को सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कूटों की सहायता से सही उत्तर का चुनाव कीजिए। Match the correct pairs by using the code given below and select the correct answer. तो अब इसमें देख लीजिए आप, जसनाथ जी कहाँ के हैं? तो ये लीजिए कतरिया सर बीकानेर, ए का फोर्थ, और इस पूरे क्वेश्चन में केवल एक ही ऑप्शन है जिसमें ए का फोर्थ है, तो इसका फोर्थ सही उत्तर हो जाएगा। बाकी फिर बी का सेकंड शीतला माता जी का चाकसू जयपुर, और फिर सी का थर्ड, तो सी का थर्ड जाम्भोजी मुकाम नोखा, और फिर जीण माता तो इनका फर्स्ट तो रेवासा धाम सीकर। तो इसका सही उत्तर फोर्थ हो जाएगा। सीधा सिंपल सा क्वेश्चन था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध भरत हरि मेला आयोजित किया जाता है, कहां आयोजित किया जाता है? अलवर में ही है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अलवर जिले में। ये सब आपको पढ़ा रखा है, सब बता रखा है मैंने। नेक्स्ट है 1948 में किन चार राज्यों को जोड़कर मत्स्य संघ का निर्माण किया गया? सिंपल सा क्वेश्चन है, एबीसीडी, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली। तो इसका सही उत्तर फर्स्ट हो जाएगा, बाकी तीनों इसमें गलत है। तो सही उत्तर इसका फर्स्ट है अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित दुर्गों में से किसे यूनेस्को ने विश्व विरासत स्थल घोषित किया है? तो इसका सही उत्तर दूसरा हो जाएगा गागरोन। सिंपल सा क्वेश्चन है, जल दुर्ग झालावाड़ का, तो वही गागरोन दुर्ग जो है ये। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन से लोक नृत्य में किसी वाद्य यंत्र का प्रयोग नहीं होता? नोट्स के अंदर बहुत अच्छे से लिखवा रखा था कि इसमें किसी भी वाद्य यंत्र का प्रयोग नहीं होता है। और याद करने की जो ट्रिक वगैरह भी सबको बताई थी कि जो गरासिया जनजाति है उनके नृत्य कौन कौन से हैं, सब याद करवाने की ट्रिक बताई थी आपको। मांदल, वालर, गोर, लूर, कूद, जवारा, मोरिया, तो पूरा अच्छे से याद करवाया था। इसका सही हो जाएगा वालर नृत्य, ए है, तो फर्स्ट ए हो जाएगा, कोई भी वाद्य यंत्र का प्रयोग नहीं होता। नेक्स्ट है, मारवाड़ रा परगनारी विगत के लेखक कौन हैं? तो मुहणोत नैणसी। मारवाड़ रा परगनारी विगत और नैणसी री खयात, ये किसके हैं? मुहणोत नैणसी ही। और जो मारवाड़ री ये परगनारी विगत है, इसको राजस्थान का गजेटियर भी कहते हैं। नैणसी एक बहुत ही इंटेलिजेंट व्यक्ति थे और ना केवल मारवाड़ का वर्णन है, वर्णन संपूर्ण राजस्थान के अलग अलग जो राजवंश है उनका भी नैणसी ने वर्णन किया है। 1628 में मेवाड़ में रागमाला चित्रांकन को किसने चित्रित किया था? बहुत ही शानदार और खूबसूरत क्वेश्चन था ये, काफी विद्यार्थियों का गलत भी होगा, ज्यादातर का सही नहीं भी होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। 1628 की बात कर रहा है, मेवाड़ में रागमाला चित्रांकन को किसने चित्रित किया था? तो रागमाला दरअसल जो 12 महीनों के अलग अलग जो ऋतु होती है उसके आधार पर जो चित्रांकन किया जाता है तो उसको रागमाला सेट कहते हैं। और कई जो हैं इसमें ऐसे आए हैं चित्रकार जिन्होंने रागमाला का वर्णन किया है, जैसे मारवाड़ में वीरजी आएंगे, ये कई अलग अलग आपको मिलेंगे। तो इसका सही उत्तर जो है वो है साहिबदीन। ये फोर्थ वाला इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा। 1628 में साहिबदीन जो है इसने मेवाड़ में रागमाला ग्रंथ का चित्रण किया था, तो आप ध्यान में रखिएगा इसको, साहिबदीन इसका सही उत्तर है।
नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा राज प्रसाद छित्तर पैलेस के नाम से विख्यात है? तो इजी सा क्वेश्चन है, उमेद भवन पैलेस जो जोधपुर है उसको छित्तर पैलेस भी कहते हैं। तो ये राजस्थान हिस्ट्री आर्ट कल्चर के क्वेश्चन थे। तो इस वीडियो लेक्चर में इतना ही, बाकी जो राजस्थान के भूगोल से संबंधित क्वेश्चन आए हैं वो नेक्स्ट वीडियो में हम उनको डिस्कस करेंगे। तो आपको मैं एक बार फिर से कह रहा हूं कि जिन विद्यार्थियों ने राजस्थान Gk का कोर्स कंप्लीट कोर्स ले रखा है, आप उसको घोट जाएं अच्छे से तो भी आपको 90% और अब तक जो भी पेपर राजस्थान के हुए हैं जब से वो बनाया है मैंने, उसके बाद से 90% पेपर जो है आपके नोट्स और वीडियो लेक्चर से आता है। तो वो इसलिए आएगा क्योंकि वो बनाया ही इस तरह से गया है कि उसमें से क्वेश्चन एग्जाम में आपको मिलेंगे और आगे भी भविष्य में भी मिलेंगे। तो आपको इस तरह के क्वेश्चन जो है ये सोल्व करते रहना चाहिए। तो आज के वीडियो में इतना ही। आपको इन क्वेश्चन में से कितने आते थे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।